दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि टिकटॉक का अपने दिनों में ट्रेंड रहा है और आपको पता है कि टिकटॉक को बैन होने के बाद सारा का सारा टिकटॉक पे ट्रैफिक था वो शिफ्ट हो चुका है इंस्टाग्राम के ऊपर। अभी इंस्टाग्राम की रील्स जो हैं बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही हैं दोस्तों। हर कोई टिकटॉक से जो शिफ्ट हुआ है वो इंस्टाग्राम के ऊपर अब काम करने लगा है। आपको पता ही होगा दोस्तों, जब टिकटॉक था, ठीक है, तब तक तो मतलब कि बिल्कुल सही चल रहा था, लेकिन जब टिकटॉक बैन हुआ तो काफ़ी लोग ऐसे थे दोस्तों जिनका कोई भी और प्लेटफॉर्म नहीं था और इसी वजह से दोस्तों उनको काफ़ी लॉस झेलना पड़ा उस वजह से, क्योंकि उनके मिलियंस में फॉलोअर्स थे, लाखों में फॉलोअर्स थे, जिन्होंने अपना कोई दूसरा अकाउंट किसी और प्लेट अदर प्लेटफॉर्म पे क्रिएट नहीं किया था, तो उनको काफ़ी ज़्यादा लॉस हुआ था इस वजह से। अभी दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि ऑलरेडी गूगल प्ले स्टोर पे हम जब सर्च करते हैं तो काफ़ी सारे ऐसे प्लेटफॉर्म आ चुके हैं जहाँ पे आप अपनी रील्स वगैरह क्रिएट कर सकते हैं, जैसे हम टिकटॉक के ऊपर करते थे। तो ऐसा है कि अब लोग जो भी अकाउंट क्रिएट करते हैं, अगर आप देख सकते हैं कि इसने मतलब कि टिकटॉक पे अकाउंट क्रिएट किया था, ठीक है, उसने हो सकता है कि कहीं और ना किया हो, लेकिन जब से टिकटॉक बैन हुआ है तब ऐसा होने लगा है कि जो पर्सन अपना अकाउंट क्रिएट करता है रील्स वगैरह बनाने के लिए इंस्टाग्राम के ऊपर, अब वो सिर्फ इंस्टाग्राम के भरोसे नहीं बैठा दोस्तों, अब वो अदर प्लेटफॉर्म को भी यूज कर रहा है। सेम वीडियो रहती है जो अपने अकाउंट में वो रील्स के ऊपर अपलोड करता है, वो सेम वीडियो जो है वो बाकी अदर प्लेटफॉर्म के ऊपर भी अपलोड करता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे कहने का ये मतलब है कि सेम टू सेम वीडियो आपको हर प्लेटफॉर्म पे देखने को मिल जाती है। आप चाहे इंस्टाग्राम का जो है यूज़ करें एप्लीकेशन, चाहे कोई अदर प्लेटफॉर्म का। तो हमें देखना चाहिए दोस्तों कि काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म्स ऐसे हैं जो आपको ऐसे फीचर्स अच्छे अच्छे प्रोवाइड करते हैं। तो हमें सिर्फ एक ही जगह पे बैठ के काम नहीं करना है। अगर आप इंस्टाग्राम के ऊपर दोस्तों रील्स बनाते हो तो मैं ये आपसे कहना चाहता हूँ कि आप अदर प्लेटफॉर्म को भी यूज़ करो। काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेटफॉर्म दोस्तों यहाँ पे आए हुए हैं। तो दोस्तों आज हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे दोस्तों कि कौन से ऐसे प्लेटफॉर्म है जो बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म है और आपको अच्छे अच्छे फीचर्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली इस वीडियो को बनाने का मोटिव दोस्तों मेरा सिर्फ इतना है, ठीक है, कि आपको बता सकूं कि ऐसे कौन से प्लेटफॉर्म है। और इस वीडियो में जो मेन टॉपिक रहने वाला वो तो ये वाला कि आप अपने laptop के ऊपर और पीसी के ऊपर या फिर विंडोज के ऊपर जो Chrome ब्राउजर होता है तो वहां पे आप अगर आ, कोई भी रील्स वगैरह को चलाना चाहते हैं, ठीक है, अपने फ्री टाइम को पास करने के लिए, तो वो कैसे चला सकते हैं। मतलब कि इस टॉपिक का जो मेन टाइटल रहने वाला वो ये है कि how to watch reels videos in your PC और laptop in Windows Chrome browser, ठीक है। इस वीडियो को दोस्तों ध्यान से देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जो इस वीडियो की Bonus Trick रहने वाली है। तो जो लोग इस वीडियो को स्किप करेंगे या फिर इस वीडियो को छोड़ के चले जाएंगे तो ये जो Bonus Trick रहने वाला है वो ज़रूर से ये मिस कर देंगे, ठीक है। लेकिन जो लोग इस वीडियो को पूरा आखिर तक देखेंगे दोस्तों तो मैं श्योर हूं कि आपको वो Bonus Trick बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो इस वीडियो को दोस्तों लास्ट तक देखना शुरू करते हैं आज का वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीप, आप देख रहे हैं Techin Deep YouTube Channel. शुरू करते हैं टेक की बात यानी Techin Deep के साथ। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि हम अपनी laptop की स्क्रीन पर हैं, ठीक है।
तो आज बेसिकली मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर कि आप कैसे कोई भी वीडियोस की रील्स वगैरह जो होती हैं, ठीक है, वो अपने laptop या फिर पीसी में कैसे देख सकते हैं। विंडोज़ Chrome जो है उसमें आप देख सकते हैं या फिर कोई भी अदर ब्राउज़र में भी देख सकते हैं, चाहे आपके पास ओपेरा है, ठीक है, आपके पास चाहे माइक्रोसॉफ्ट एज का भी सॉफ्टवेयर है, ठीक है, laptop में, या फिर उसके अलावा कोई यूसी ब्राउज़र है, कोई भी ब्राउज़र हो, ठीक है, आप आसानी से इस चीज़ को फॉलो करके आप देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन हाँ दोस्तों, इसमें जो मैं Bonus Trick बताने वाला हूँ वो काम करेगी सिर्फ और सिर्फ Chrome ब्राउज़र के ऊपर अच्छे तरीके से, ठीक है। अदर ब्राउज़र के ऊपर मैंने ट्राई नहीं किया। होप सो अगर आप वो ट्रिक को यूज़ करेंगे, ठीक है, तो अपने Chrome ब्राउज़र के ऊपर ही ट्रिक को यूज़ करना। अगर किसी और ब्राउज़र का आप यूज़ करते हैं तो करके देख लेना, वरना आप Chrome ब्राउज़र को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। तो चलते हैं हम दोस्तों अपनी पहली ट्रिक की तरफ। ट्रिक नहीं है बेसिकली, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है, एक तो इस वीडियो के अंदर कि हम कौन-कौन से ऐसे जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, सेम टू सेम ऐसे जो है instagram reels के लिए या फिर जो हम टिकटॉक को यूज़ करते थे, ठीक है। और इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, कि आप कैसे रील्स वगैरह देख सकते हैं, वीडियोस को देख सकते हैं अपने फ्री टाइम को पास करने के लिए, ठीक है। बेसिकली क्योंकि मुझे कमेंट्स वगैरह आते रहते हैं, मुझे इंस्टाग्राम पे भी दोस्तों मैसेज आए कई लोगों के, ठीक है, कि हम कैसे इंस्टाग्राम की रील्स वगैरह को देख सकते हैं, ठीक है, जैसे कि हम टिकटॉक की रील्स वगैरह को देखते थे अपने फ़ोन पे टाइम पास करने के लिए, ठीक है। और कुछ लोगों के पास laptop रहता है, ठीक है, तो फ़ोन का यूज़ वो ज़्यादातर नहीं करते हैं, ठीक है, तो अपने laptop के ऊपर काम भी कर लेते हैं और साथ साथ में अपना टाइम पास करने के लिए भी वो देख लेते हैं। तो इस जो मेरी आज की वीडियो रहने वाली है, तो बेसिकली इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप कैसे ये सारे काम कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले आपको दोस्तों अपना Chrome ब्राउज़र ओपन कर लेना, ठीक है। हमारा जो पहला दोस्तों प्लेटफॉर्म रहने वाला है वीडियोस को देखने के लिए और उसको यूज़ करने के लिए, ठीक है, तो वो वाला प्लेटफॉर्म रहने वाला दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों सिंपली आपने क्या करना है, अपना Chrome ब्राउज़र ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मोज सर्च कर लेना। आप लोगों को पता होगा दोस्तों कि मोज कितना बड़ा प्लेटफॉर्म आज की डेट के ऊपर बन चुका है, ठीक है। तो इसको हम यूज़ करके अपने जो इंस्टाग्राम के ऊपर रील्स वगैरह डालते हैं, ठीक है, तो टिकटॉक पे, टिकटॉक के ऊपर भी डालते थे, तो इसके ऊपर भी क्यों ना डालें दोस्तों, ठीक है। और जो मैं आज प्लेटफॉर्म बताने वाला हूँ, अगर आप नहीं डालते तो आपको सेम टू सेम वीडियो जो आप क्रिएट करते हो अपने instagram reels के लिए, तो आपको वही वीडियोस जो है इसके ऊपर एज इट इज़ डालनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जैसे टिकटॉक बैन हो चुका है, ठीक है, कल को हो सकता है कि हमारे जो अदर प्लेटफॉर्म है, जिन प्लेटफॉर्म्स है जिनके ऊपर हम काम करते हैं, ठीक है, हो सकता है कल को वो भी बैन हो जाएं, ठीक है, हो सकते हैं दोस्तों, क्योंकि कुछ नहीं पता है गवर्नमेंट के रूल्स कब कैसे और किस तरह से निकल के सामने आ जाएं और हमको बाद में पछतावा ना हो। इसीलिए दोस्तों मैं आपको कह रहा हूँ, आप सोशल मीडिया के ऊपर अगर रहते हो, ठीक है, वहाँ पे वर्क करते हो, ठीक है, अगर आपके लाखों में फॉलोवर है दोस्तों, तो आपको अपनी ट्रैफिक जो है, अपनी जो आपके जनता जो आपके साथ जुड़ी हुई है, तो उनको शिफ्ट करना चाहिए साथ साथ किसी और प्लेटफॉर्म के ऊपर भी, ताकि अगर कल को कुछ भी ऐसा हो तो आपको रिग्रेट ना हो कल को, ठीक है, कि मैंने अगर किसी और प्लेटफॉर्म के ऊपर भी काम किया होता तो आज ये दिन देखना ना पड़ता। तो इसीलिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, कि आपको ये वाले प्लेटफॉर्म जो है बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म है और आगे चल के दोस्तों ये प्लेटफॉर्म जो रहने वाले हैं वर्ल्ड बेस्ट प्लेटफॉर्म रहने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि इस क्योंकि दोस्तों इसमें जो लोग अपने क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, जो भी इसमें अपना वर्क कर रहे हैं, ठीक है, रील्स वगैरह बना रहे हैं, जो भी वीडियोस वगैरह क्रिएट कर रहे हैं, तो बहुत ही मज़ेदार वीडियोस लगती हैं। यहाँ पे सेम टू सेम ऐसे ही लगता है जैसे मैं टिकटॉक यूज़ कर रहा हूँ या फिर कोई भी ऐसा रील्स वगैरह यूज़ कर रहा हूँ इंस्टाग्राम की, तो सेम टू सेम, क्योंकि आजकल जो भी इंस्टाग्राम के ऊपर भी आ रहे हैं दोस्तों लोग, ठीक है, जो पुराने वाले हैं वो अपना वीडियोस, ठीक है, बाकी प्लेटफॉर्म के ऊपर भी शेयर करना शुरू कर दिया उन लोगों ने, क्योंकि उनको भी पता है दोस्तों कि क्योंकि कुछ नहीं पता गवर्नमेंट के रूल का कि कब कोई भी एप्लीकेशन जो है बैन हो जाए, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, मोज को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना, ठीक है। और दूसरा जो एप्लीकेशन रहने वाला दोस्तों वो रहने वाला है दोस्तों चिंगारी नाम का, ठीक है, आप लोगों को पता होगा काफ़ी लोग इन दो एप्लीकेशन का दोस्तों यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इन एप्लीकेशन पे भी आप वर्क करें तो ज़्यादा बेटर है दोस्तों, और आपको अच्छा खासा रिस्पॉन्स भी देखने को मिलेगा और वर्ल्ड वाइड आप फेमस तो हो ही, ठीक है, अगर आपने लाखों सब्सक्राइबर फॉलोअर्स गेन किए हैं तो। तो मेरा ख्याल तो यही है दोस्तों कि अगर आपके पास अभी भी फॉलोअर्स की कमी है, ठीक है, आप हज़ारों हज़ारों में फॉलोअर्स हैं आपके या हज़ार हज़ारों में से भी कम है, तो आप आज से ही इस चीज़ का इस्तेमाल करना शुरू कर दो, क्योंकि आगे चल के ये प्लेटफॉर्म बड़े होने वाले हैं, इनमें भी कंपटीशन ज़्यादा हो जाएगा तो आपको मुश्किल हो जाएगी। इनमें अभी तक अभी तक जो कंपटीशन है वो अभी लो से मीडियम रेंज के अंदर अंदर है, ठीक है, तो आपको जो है मुश्किल नहीं होगी अगर आप आज से ही इनके ऊपर भी काम करना शुरू कर दोगे। अगर आप देखिए दोस्तों वीडियोस बनाते हो, ठीक है, इंस्टाग्राम के लिए, तो वही video same to same use हो सकती है इन प्लेटफॉर्म के ऊपर भी, तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं रहने वाली, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो का जो मेन टॉपिक था वो ये था कि मुझे जो कमेंट्स आते हैं, ठीक है, या फिर जो मुझे एक दो लोगों ने मैसेज किए हैं पर्सनली इंस्टाग्राम के ऊपर कि हम कैसे अपनी रील्स वगैरह को देख सकते हैं, ठीक है। तो सीधा से आपको क्या करना है, अपना मोज जो है, ठीक है, यहाँ पे सर्च कर लेना है गूगल Chrome के ऊपर। तो यहाँ पे आपको दोस्तों क्या करना है, मोज जो आपको दिखाई दे रहा है इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है, इसको कर लेना ओपन। ओपन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे सिंपली देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक लोडिंग हो रही है, ठीक है। लोडिंग होने के बाद दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं कि रील्स स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक वीडियो प्ले होना शुरू हो गया। अब जैसे ही इसको माउस माउस के स्क्रॉल बटन से आप स्क्रॉल करेंगे, ठीक है, या फिर अगर आप इसको ऊपर की तरफ शिफ्ट करेंगे, ठीक है, तो सॉरी दोस्तों यहाँ पे आवाज़ थोड़ी लाउड है तो मैं पहले इसकी आवाज़ जो है अपने पीसी की laptop की कम कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपनी विंडोज़ की जो साउंड है, ठीक है, ऑडियो, उसको मैंने डिक्रीज़ कर दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे हम इसको ऊपर की तरफ ड्रैग करते हैं दोस्तों, अपने आप प्ले होती वीडियो, ठीक है। और प्ले होने के साथ साथ दोस्तों आप आपको यहाँ पे फीचर्स दिए जाते हैं लाइक का, ठीक है, और दूसरा शेयर का भी दिया जाता है। और यहाँ पे आप दोस्तों Unlimited reels videos same to same देख सकते हैं जैसे आप टिकटॉक पे देखते थे, या फिर जो लोग अभी instagram reels के ऊपर ढूंढ रहे हैं कि हम इंस्टाग्राम की रील्स क्यों रील्स को कैसे देख सकते हैं अपने पीसी या फिर laptop पे Chrome ब्राउज़र का इस्तेमाल करके। लेकिन दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक बात ये बताने वाला हूँ कि अभी तक जो इंस्टाग्राम का फीचर है, ठीक है, हमें ऐसा देखने को नहीं मिलता, क्योंकि उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे अगर हम जाते हैं तो हमें वो ऐसी रील्स वगैरह प्रोवाइड नहीं करते हैं डायरेक्टली, ठीक है। तो आगे चलकर अगर कुछ भी ऐसा होगा तो मैं आप लोगों के लिए वो वीडियो भी ज़रूर लेकर आऊँगा, क्योंकि मेरा मोटिव आपको आपको दोस्तों सिर्फ इतना समझाना है, ठीक है, कि जो भी जेन्युइन काम होता है मैं आप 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 लोगों के लिए वो जेन्युइन वर्क लेके आऊँ आप लोगों तक, ठीक है। ऐसा नहीं है मैं आप लोगों से व्यूज़ लेने के लिए या फिर आपके सब्सक्राइबर लेने के लिए, ठीक है, कोई भी वीडियो बेकार सा बना के आपके सामने डाल दूं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं दोस्तों। मेरा मोटिव ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरा बस यही मोटिव है कि जो भी आप मुझसे बात करते हैं, ठीक है, अगर आपको कुछ भी चाहिए तो मैं जितना जेन्युइन हो सके काम, ठीक है, उसको काम को अच्छे तरीके से करके रिसर्च करके उस काम के लिए, ठीक है, तो आपके सामने वो लेकर आता हूँ। तो इसमें देख सकते हैं दोस्तों आप कैसे सिंपली हम ऊपर की तरफ अगर ड्रैग करते जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पे रील्स ऑटोमेटिक ही प्ले हो जाएगी, ठीक है। तो इसकी जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं जितनी भी बार भी ऊपर भी इसको ड्रैग करता हूँ, अगर इसको हम रिफ़्रेश भी करते हैं, ठीक है, तो रिफ़्रेश करने के बाद हर बार ये लोडिंग स्क्रीन इसकी नहीं आती है, ठीक है, मतलब कि वीडियोस वही शुरू नहीं होती। अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि हमें शुरू से कहीं वीडियो ऐसी कोई लिस्ट वगैरह तो नहीं यहाँ पे दे देगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो ये रियल वीडियोस हैं, ठीक है, एक तरह की रील्स वीडियोस है रियल वाली। तो जैसे भी आप यहाँ पे रिफ़्रेश का बटन जो है प्रेस करेंगे तो हर बार आपको यहाँ पे नई वीडियो ही देखने को मिलेगी, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इस बार भी नई वीडियो देखने को आई है। तो आप ऐसे सिंपली यहाँ पे अपना टाइम पास आराम से कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी चलते हैं हम दोस्तों अपनी सेकंड वेबसाइट की तरफ। और हाँ, इन वेबसाइट के लिंक मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ से जाके डायरेक्टली इसको लॉगिन कर सकते हैं, यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो हम चलते हैं सेकंड एप्लीकेशन की तरफ, सॉरी हाँ एप्लीकेशन की तरफ, क्योंकि विंडोज़ में हूँ तो मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे इसको मैं कट कर लेता हूँ। और दोस्तों चिंगारी की एप्लीकेशन है, ठीक है, जो सेकंड वाली रहने वाली है, तो इसको हम यहाँ पे सिंपली कर लेते हैं ओपन, ठीक है। जो इसकी चिंगारी की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका भी लिंक मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में ज़रूर से दे दूंगा, ठीक है। तो जैसे कि आप चिंगारी की वेबसाइट को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को आपको मिल, मिलेगा, ठीक है। बहुत ही बढ़िया इंटरफेस है। जैसे कि हमने देखा था मोज को हमने ओपन करते हैं तो वहाँ पे कोई ऐसा इंटरफेस नहीं है, ठीक है, सिंपल सीधा वीडियोस वगैरह वहाँ पे आ जाती है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा इंटरफेस देखने को मिल रहा है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि नीचे काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनियों के साथ इनके टाइप्स हैं, ठीक है। तो आने वाले टाइम पे दोस्तों यहाँ पे जो है ये वाले जो प्लेटफॉर्म है आगे चल के बहुत ही ज़्यादा ग्रो करने वाले हैं और आज के टाइम पे भी बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि अपना वर्क इन एप्लीकेशन के ऊपर भी स्टार्ट कर दीजिए अगर नहीं किया है तो, ठीक है। अगर कर रहे हो तो बहुत ही अच्छी बात है ये, ठीक है। तो अभी यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि नीचे भी काफ़ी सा आपको यहाँ पे कुछ वीडियोस वगैरह मिल जाएंगी।
तो ठीक है, यहाँ पे सीधा हम चलते हैं। यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है एक बटन सी वीडियोस करके, ठीक है, तो यहाँ पे आप सीधा क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने ये रील्स वगैरह ओपन हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ से आप ऊपर देख रहे हैं टैप टू अनम्यूट, यहाँ पे आप जो है अपनी आवाज़ को, ठीक है, अपनी ऑडियो को म्यूट या अनम्यूट कर सकते हो। और जैसे ही यहाँ पे दोस्तों मैंने क्लिक किया, क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे ऑटोमेटिकली ऑटो प्ले हो जाती है। उसके बाद दोस्तों हम जैसे नीचे स्क्रॉल करेंगे, ठीक है, तो प्ले के ऊपर बस आपको माउस लेके जाना, जो प्ले वाला बटन दिखाई दे रहा था ना आपको, उस पर माउस लेके जाना है, तो आ, साथ ही में आपकी वीडियो जो है प्ले हो जाएगी, ठीक है। तो इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे, ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है दूसरी वीडियो, तीसरी वीडियो, ठीक है। तो ऐसे करके दोस्तों आप लगातार ही वीडियोस का यहाँ पे आनंद उठा सकते हैं, मज़ा उठा सकते हैं, जितनी चाहे आप वीडियोस को देख सकते हैं अपने laptop में अपने Chrome ब्राउज़र को यूज़ करके, ठीक है। तो दोस्तों ऐसा ही बिल्कुल ये दो प्लेटफॉर्म मैंने आपको बता दिए, ठीक है, और भी प्लेटफॉर्म है लेकिन मुझे जो खास पसंद आए हैं, ठीक है, क्योंकि मैंने तो बेसिकली आपको ये बताना था ना, और भी प्लेटफॉर्म है जो अच्छे वर्क करते हैं, लेकिन मैंने आपको ये बताना था बेसिकली इस वीडियो में कि आप कैसे रील्स वगैरह देख सकते हैं, ठीक है, टाइम पास करने के लिए। तो ये दो प्लेटफॉर्म मुझे ज़्यादा पसंद आए हैं, ठीक है, तो क्योंकि इनका इंटरफेस अच्छा है, तो ईजी टू वॉच भी है, ठीक है, तो आपको कुछ भी ज़्यादा परेशानी नहीं होगी अपनी रील्स वगैरह को देखने के लिए अगर आप टाइम पास करने के लिए देख रहे हो, ठीक है। तो अभी चलते हैं दोस्तों अपनी बोनस ट्रिक की तरफ। तो इस वीडियो को अभी लास्ट तक देखना दोस्तों, अभी तक अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। और अभी चलते हैं दोस्तों अपनी बोनस ट्रिक की तरफ, तो वीडियो को ध्यान से देखना। तो जो दोस्तों हमारा बोनस ट्रिक रहने वाला है, तो पहले मैं उसको ज़रा अनकवर कर दूं कि वो कौन सा ट्रिक रहने वाला है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है, अगर आप टिकटॉक के ऊपर अपनी वीडियोस वगैरह बनाते थे, अगर आपका अकाउंट था वहाँ पे जो बैन हो चुका है, ठीक है, अब आप एक्सेस नहीं कर सकते उस चीज़ को। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने laptop से कैसे टिकटॉक को अपना यूज़ कर सकते हैं, अपने अकाउंट को दोबारा रिकवर कर सकते हैं, कैसे अपना अकाउंट जो है वापस ले सकते हैं, वहाँ से जो वीडियोस है वो कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप अपना टिकटॉक अकाउंट वापस पाना चाहते हैं, ठीक है, तो इस वीडियो को अभी लास्ट तक वॉच करना पड़ेगा आपको, ठीक है, ध्यान से एक एक स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा। तो आगे चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको एंटर कर लेना सीधा सीधा टिकटॉक, ठीक है। टिकटॉक को दोस्तों यहाँ पे हम सिंपली से एंटर कर लेते हैं। और एक दोस्तों छोटी सी न्यूज़ मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। जैसे कि दोस्तों आपको पता है, अगर नहीं पता तो मैं बता दूं कि टिकटॉक इंडिया में भी लॉन्च होने वाला बहुत ही जल्द। जैसे कि पबजी बैन होने के बाद दोस्तों बीजीएमआई आ चुका था, ठीक है, अपने इंडिया में। वैसे ही दोस्तों अभी टिकटॉक भी जो ब्रांड है अपने गवर्नमेंट के रूल्स के हिसाब से, ठीक है, इंडिया के गवर्नमेंट रूल्स के हिसाब से प्रॉपर उसको गाइडलाइन को फॉलो करते हुए चलते हुए उसके हिसाब से, ठीक है, तो यहाँ पे भी हमारे इंडिया में भी लॉन्च होने वाला है टिकटॉक नाम से एक और एप्लीकेशन, ठीक है, उसका थोड़ा सा नाम चेंज रहेगा, लेकिन सारी की सारी चीज़ें दोस्तों आपको सेम देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों, क्योंकि काफ़ी सारे फ़ैन हैं जो टिकटॉक को ही प्रेफर करते हैं आज भी, तो मुझे भी काफ़ी पर्सनली पसंद था, मेरा भी अकाउंट था वहाँ पे। तो अभी चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। अभी वीडियो में दोस्तों आपको टिकटॉक सर्च कर लेना, सॉरी वीडियो में नहीं, आपको अपने Chrome ब्राउज़र में टिकटॉक सर्च कर लेना। यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, मेक योर डे टिकटॉक के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है, क्योंकि ये टिकटॉक का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे लिखा है W W dot TikTok dot com, आप सीधा उसको उसको भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे हम दोस्तों ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद, ठीक है, बूम, यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलता है। बेसिकली यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलता है the app is currently unavailable as the per directive by government of India for more information that link, ठीक है। तो आपको जैसे कि यहाँ पे क्लियरली देखने को एक मैसेज मिल रहा है कि आपका जो ये टिकटॉक है, ठीक है, आपके इंडिया में बैन हो चुका है, तो इसके ऊपर और भी इंफॉर्मेशन जाननी है तो इस लिंक पे क्लिक करने करें, अदरवाइज़ यहाँ से दफ़ा हो जाएँ। ये गवर्नमेंट ने सीधा सीधा यहाँ पे लिखा हुआ है। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी मज़ेदार ट्रिक लेके आया हूँ ना, जिससे कि आप अपना अकाउंट जो है वापस से लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इस वीडियो को आखिर तक देखना। और हाँ, अभी तक अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो क्या कर रहे हो यार, अभी जाके मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि दोस्तों ऐसी वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ, काफ़ी मेहनत लगती है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आपका एक एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती है, ठीक है, और फ्री में होता है, कोई पैसा भी नहीं लगता है, ठीक है। तो आपके लिए ऐसे कॉन्टेंट मैं आप लोगों के लिए आप लोगों के लिए हर रोज़ लेकर आता रहता हूँ, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों सब्सक्राइब इज़ द मस्ट, ठीक है। तो अभी चलते हैं दोस्तों वीडियो के अंदर के अब आगे इसमें क्या करने वाले हैं। तो सबसे पहले जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं, इन्होंने तो साफ साफ बोल दिया यहाँ से दफ़ा हो जाओ, लेकिन भाई हम दफ़ा होने वाले नहीं हैं, ठीक है। यहाँ से हम इस गवर्नमेंट रूल को ही दफ़ा कर देंगे, आप देखते जाना कि कैसे, ठीक है। अभी आपको क्या करना है सिंपल सा, ठीक है भाई, वीडियो पे गवर्नमेंट कहीं मेरे <laughs> स्ट्राइक ना दे दे, ठीक है, इतनी सी बात के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम दोस्तों अब अपना जो है अलग से टैब ओपन करेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, अभी मैं बताऊंगा कि मैं आपको Chrome एक्सटेंशन क्यों कह रहा था कि आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको सॉरी Chrome ब्राउज़र क्यों कह रहा था, क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पे एक्सटेंशंस की जो दोस्तों है ऑप्शन मिल जाती है, ओपेरा में भी मिल जाती है नो डाउट, और भी काफ़ी सारे हैं, लेकिन दोस्तों जो अच्छे से तरीके से वर्क करता है ना बिना लैग किए हुए, वो Chrome ब्राउज़र ही है दोस्तों। इसलिए मैं प्रेफर करता हूँ कि आप Chrome ब्राउज़र ही यूज़ किया करो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको चले जाना है एक्सटेंशन की टैब में, अगर नहीं देखा तो दोबारा देख लीजिए। यहाँ पे आपको प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको जाना है, ठीक है ना, मोर टूल्स के ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक्सटेंशन की एक ऑप्शन दिखाई दे रही, ठीक है ना, यहाँ पे आपको कर लेना है क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो थ्री लाइन्स वाला ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। और सबसे नीचे दोस्तों यहाँ पे लिखा है the open Chrome web store, ठीक है, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या सर्च करना है, यहाँ पे सर्च करना दोस्तों आपको VPN, ठीक है। अभी VPN का नाम सुन के भाग मत जाना, क्योंकि काफ़ी लोग हैं जो VPN के नाम पे आपको हलवा बना के दे रहे हैं, ठीक है, कि ये वाला वीपीएन यूज़ कर लो तो ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। सिंपल सी ट्रिक रहने वाली दोस्तों, आपको अच्छे तरीके से समझा रहा हूँ एक एक स्टेप, ठीक है। तो आप इस वीडियो को अच्छे तरीके से समझ लेना एक बार। अगर कुछ ना समझ आए दोस्तों तो मुझे कमेंट में पूछ लेना या फिर मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज पे पूछ लेना, तो मैं आपकी हेल्प कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जैसे वीपीएन आप सर्च करेंगे तो सबसे पहला ही वीपीएन है दोस्तों टच वीपीएन के नाम से, जो आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है, ठीक है। कोई अदर वीपीएन पे आपने नहीं जाना है, तो इसको आपने दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पे इंस्टॉल का बटन होता है, मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने अभी ये इंस्टॉल करके रखा हुआ है, जैसे मैं नीचे वाला ये यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो ऐड टू Chrome ऐसा बटन आपको दिखाई दे जाएगा, तो इसको आपको यहाँ से ओपन कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड टू वीपीएन जो है अपने Chrome में ऐड कर लेना, ठीक है, एक्सटेंशन। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि आपके जो यहाँ पे एक्सटेंशंस की एक यहाँ पे लिस्ट होती है, ठीक है, इस पे जाना है और यहाँ पे आपको कर लेना टच वीपीएन के ऊपर क्लिक, ठीक है। जैसे आप दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा, ठीक है, बेसिकली। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट ये बेस्ट चॉइस के ऊपर रहेगा, आपको यहाँ से हटा के कोई भी अदर कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे कि मैंने दोस्तों यूनाइटेड स्टेट की कंट्री सेलेक्ट की हुई है, ठीक है, यहाँ पे। तो हम सीधा यहाँ पे अभी इसको कनेक्ट करते हैं, ठीक है। कनेक्ट करने के बाद दोस्तों ये थोड़ी कनेक्टिंग होगी, प्रोसेस होगा, ठीक है, कुछ सेकंड का देखिए हो भी गया, ठीक है, इतना आसान था। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आप जैसे कि ये कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हम कट कर लेते हैं, इस विंडो को, इस विंडो को भी कट कर लेते हैं, ठीक है। अभी दोस्तों देखना आप एक मैजिक क्या क्या होने वाला अभी दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पे करेंगे टैब के ऊपर री एंटर इसको, ठीक है, रिफ्रेश करेंगे बेसिकली, तो अभी देख देखना आप दोस्तों कि क्या होगा। अभी जो यहाँ पे मैजिक होने वाला है, शायद इस गवर्नमेंट रूल को भी नहीं पता होगा कि ये भी हो सकता है इंडिया में। तो देखिए गाइस, तो ये है हमारा आज का best of best magic trick, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि एक झटके में टिकटॉक जो है यहाँ पे लोड हो चुका है, ओपन हो चुका है बिना किसी प्रॉब्लम के। दोस्तों आपको कुछ भी करना नहीं पड़ा, बस सिंपल सा आपने वीपीएन डाउनलोड किया, इंस्टॉल किया, उसको यूनाइटेड स्टेट पर सेलेक्ट किया और आपने रिफ्रेश किया टिकटॉक को, उस टिकटॉक के ऊपर जो गवर्नमेंट रूल था उसको लात मार दिया आपने, ठीक है, सिंपल सी बात में। तो ये तो शायरी बन गई दोस्तों <laughs> ठीक है। तो अभी इसमें आपको क्या करना है कि सिंपल से आप यहाँ पे अपनी प्रोफाइल को लॉगिन कर लेना। मैंने लॉगिन ऑलरेडी की हुई है, ठीक है, तो लॉगिन भी आप कर सकते हैं। मैंने अपनी जीमेल अकाउंट से लॉगिन किए, आप फ़ोन नंबर पे भी लॉगिन कर सकते हैं। मैंने करके देखा था, मेरा एक सेकंड अकाउंट था, ठीक है, वहाँ पे मैंने फ़ोन नंबर को इनपुट किया तो मेरे फ़ोन नंबर पे ऊपर बाय डिफ़ॉल्ट ये ना यूएसए का कोड सेलेक्ट हुआ रहेगा उसके ऊपर, ठीक है। चलो मैं आपको करके दिखाता हूँ, ठीक है, लेकिन उसके पहले मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, प्रोफाइल के अंदर जाके। तो यहाँ पे आप जैसे कि प्रोफाइल के अंदर आप जाएंगे, ठीक है, तो आपको यहाँ पे जितनी भी रील्स वगैरह रहेंगी दोस्तों, ठीक है, वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ।
ठीक है। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे रील्स वगैरह जितनी भी रहेंगी देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे कोई भी वीडियो मैंने अपलोड नहीं की है। अभी मैं चलता हूँ अपने सेकंड अकाउंट में, ठीक है। अभी सेकंड अकाउंट में मेरी काफ़ी सारी वीडियोस आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। अभी इस वीडियो को यहीं पे मैं कट करने लगा हूँ और इसके बाद जो अगला अकाउंट आप देखेंगे वो मेरा दूसरा अकाउंट होने वाला है, ठीक है। तो अभी उस अकाउंट में चलते हैं। तो दोस्तों हमारा सेकंड अकाउंट जो हम लॉगिन करने जा रहे हैं, ठीक है, आपको एक बार लॉगिन का प्रोसेस भी यहाँ पे बता देता हूँ, ठीक है। तो सिंपली आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे आपके सामने एक पॉपअप ओपन हो जाएगा, ठीक है। इस पॉपअप के ऊपर आपको काफ़ी सारी ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप continue to continue with Instagram करना चाहते हैं, ठीक है, अगर आपकी पहले कोई आईडी ऐसी थी जो आपने इंस्टाग्राम से लिंक की हुई थी, ठीक है, एप्पल के साथ हो तो ठीक है, आपके पास एप्पल का डिवाइस है तो कंटिन्यू विद एप्पल करना चाहते हैं। ट्विटर के साथ, ठीक है, अपना लिंक किया है तो ट्विटर के साथ कंटिन्यू करना चाहते हैं। कंटिन्यू विद गूगल करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। कंटिन्यू विद फेसबुक कर सकते हैं। अगर आपका फेसबुक के ऊपर अकाउंट था तो आपने अगर फेसबुक की आईडी को यहाँ पे लॉगिन किया हुआ था, ठीक है, साइन अप किया हुआ था फेसबुक की आईडी से, तो आप वो भी कर सकते हैं। और उसके साथ दोस्तों यहाँ पे सबसे ऊपर आपको देखने को मिल जाता है सेकंड नंबर के ऊपर यूज़ फ़ोन, ईमेल और यूज़र नेम, ठीक है। और यहाँ पे आप सिंपली क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको फ़ोन नंबर के ऊपर आपका था, ठीक है, अकाउंट, तो आप यहाँ पे सिंपली फ़ोन नंबर एंटर कर सकते हैं। और उसके साथ आपको यहाँ पे एक पिन कोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। बाय डिफॉल्ट ये कुछ भी हो सकता है, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे नाइन वन एंटर कर लेना। एंटर करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी भी इंडिया शो कर रहा है, ठीक है, जबकि इंडिया ने इनको लात मार चुक लात मार चुके हैं इस एप्लीकेशन को, लेकिन फिर भी यहाँ पे इंडिया इन्होंने सेलेक्ट करके रखा हुआ है, ठीक है, क्योंकि इनको पता है कि आने वाले टाइम में वो टिकटॉक दोबारा यहाँ पे लेके आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों अपना नंबर इनपुट कर लेना है। तो बेसिकली ये स्किप करना पड़ेगा मुझे, कर दूँ, कर ही देता हूँ। तो गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने अपना दूसरा अकाउंट जो ओपन कर लिया, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे एक अपना अलग से दूसरा अकाउंट ओपन किया। तो ये पहले वाला अकाउंट था, ठीक है। तो अभी मैंने जो दूसरा अकाउंट ओपन किया उसको मैं आपको दिखाता हूँ व्यू प्रोफाइल के ऊपर जाके। तो जैसे मैं यहाँ पे जाता हूँ, ठीक है, तो मेरे कुछ खास फॉलोअर्स नहीं थे क्योंकि मैंने रिसेंटली में शुरू किया था जब बैन हुआ था। पता नहीं जब भी मैं कोई चीज़ शुरू करता हूँ तो बैन क्यों हो जाती है। आ, मुझे पता होता कि बैन होने वाला तो मैं यहाँ पे अकाउंट क्रिएट ही नहीं करता, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दोस्तों सिंपली आपको दिखाता हूँ कि आपको क्या करना है। यहाँ पे अपनी प्रोफाइल के ऊपर जाएंगे, ठीक है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप अपनी प्रोफाइल के ऊपर पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पे आप कोई भी अपनी वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हैं सिंपली उस वीडियो के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, ठीक है, क्लिक करने के बाद आप उसका लिंक जो है वो कॉपी कर लेना। तो यहाँ से दोस्तों आप जैसे लिंक कॉपी करेंगे, लिंक कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको अलग से एक टैब ओपन करनी है, ठीक है। टैब को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च करना है, ठीक है, TikTok TikTok videos downloader with link, ठीक है। जैसे आप इसको सर्च करेंगे दोस्तों तो आपके सामने काफ़ी सारी ऐसी वेबसाइट्स आ जाएंगी, ठीक है। तो आपको कोई भी एक वेबसाइट को ओपन कर लेना है। तो मैंने इसको पहले ट्राई नहीं किया, लेकिन मैं आप, आपके सामने करने वाला हूँ, ठीक है, फर्स्ट टाइम ही। तो अगर कुछ गड़बड़ होती तो दोस्तों मुझ पर ब्लेम मत लगाना क्योंकि मैं पहली बार इसको ट्राई कर रहा हूँ।
तो ये मत कहना भाई तेरे को कुछ आता नहीं है, वैसा नहीं है, ऐसा नहीं है, तो ऐसे कोई बात नहीं होती, ठीक है। जो इंसान पहली बार कुछ भी ट्राई कर रहा होता है तो कुछ भी हो सकता है उसमें दोस्तों, फिफ्टी फिफ्टी चांस होते हैं, काम हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो अभी आप सोच रहे होंगे पहले तो इतने मज़े के मूड में था, अब एकदम से क्या हो गया इसको, ऐसी कोई बात नहीं है। एक्चुअली कोड आने में काफ़ी टाइम लग गया दोस्तों, तो काफ़ी प्रॉब्लम्स आई थी कोड आने में, कम से कम मुझे छः सात बार ट्राई करना पड़ा। उसके आप में ऐसा नहीं होगा, जो पहली बार मैंने अपना लॉगिन किया था अकाउंट तो पहली बार में हो गया था। इसमें क्या था कि मेरा ना फ्लाइट मोड के ऊपर फ़ोन था, क्योंकि जिस मोबाइल में कोड आना था दोस्तों, ठीक है, उसी से मैं अपनी वीडियो को शूट कर रहा हूँ। तो जैसे कि कैमरा भी ओपन था, ठीक है मेरा, तो इस वजह से क्या है कि मेरा कोड आने में दिक्कत हो रही थी। तो अभी मैंने वो सब कुछ कर लिया क्लियर, ठीक है, तो आपको दिक्कत नहीं आने वाली। तो जैसे दोस्तों मैं आप यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, डाउनलोड के ऊपर, तो जो वीडियो है, ठीक है, यहाँ पे योर वीडियोस कन्वर्टिंग यहाँ पे स्टार्ट होना शुरू हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आप ये वाला लिंक है, ठीक है, इस लिंक को भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप टेंशन मत लेना किसी भी चीज़ की, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हैं, ठीक है, मेरा यहाँ पे आ चुका है लोगो, जो मेरा यहाँ पे था, आ, कट करके दिखाता हूँ एक बार, यहाँ पे था, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा लोगो लोगो नहीं, मेरा अपना खुद का प्रोफाइल पिक्चर आ चुका है, पता नहीं क्या क्या बोले जा रहा हूँ मैं, ठीक है, ठीक है। तो ऐसा दोस्तों डीपी आ चुका है यहाँ पे मेरे वाला, यहाँ से मैं आपको दिखा सकता हूँ, ठीक है, ये वाला डीपी यहाँ पे मेरा शो हो रहा है। तो नीचे दोस्तों आपको तीन ऑप्शन दिए जा रहे हैं, ठीक है, विदाउट वाटर मार्क यहाँ पे सेकंड वाला भी विदाउट वाटर मार्क ही है, ठीक है। थर्ड में आपको डाउनलोड एम पी थ्री का, इस वीडियो का जो एम पी थ्री रहेगा वो आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो पहले वाला ऑप्शन है, ठीक है, विदाउट वाटरमार्क, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों, ठीक है, आपको यहाँ पे अपनी वीडियो को देख वीडियो देखने को मिल जाएगी बेसिकली, ठीक है, जो भी आपकी वीडियो रहेगी। यहाँ पे आपको डाउनलोड के ऊपर जो बटन दिखाई दे रहा है, ठीक है, नीचे जो थ्री डॉट वाला ऑप्शन था, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करने का डाउनलोड का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपकी वीडियो यहाँ पे डाउनलोड होनी शुरू हो चुकी है, ठीक है। तो मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ ओपन करके, ठीक है। जैसे इसको हम क्लिक करेंगे तो ये विंडो के जो अपना कोई भी आपका प्लेयर रहेगा, ठीक है, तो उसमें भी चलने लग जाएगी, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल सा प्रोसेस है दोस्तों, तो इसका लिंक भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से आके डाउनलोड कर सकते हैं अपनी सभी वीडियोस को, ठीक है। अगर दोस्तों आपका अकाउंट था, ठीक है, अपना टिकटॉक के ऊपर, ठीक है, अगर आपके काफ़ी सारा काफ़ी सारे वहाँ पर वीडियोस थे और आपके जो जब ये इंडिया में बैन हुआ, ठीक है, क्योंकि किसी को भी मौका नहीं मिला होगा, अगर जिनके पास न्यूज़ नहीं गई होगी या फिर उन्होंने इसको सीरियस नहीं लिया होगा, ठीक है, तो उनको मौका नहीं मिला होगा बेसिकली कि अपनी वीडियोस को एज अ बैकअप वो डाउनलोड करके कहीं पे सेव कर लें, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं, ठीक है, कि आप जब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे फॉर यू के ऊपर, ठीक है, तो आप होम स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे जाने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको जितने भी आपने पहले फॉलो करके रखे होंगे, ठीक है, आपको सारा का सारा यहाँ पे डेटा मिलने वाला है। फॉलो फॉलोइंग और फॉलोवर्स रिजल्ट आपको यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप सिंपली यहाँ से स्क्रॉल करते जाएंगे, आपके सामने वीडियोस प्ले होता जाएगा, ठीक है। तो मैंने तो अभी ऑडियो जो है म्यूट करके रखा हुआ है यहाँ से, अगर इसको मैं थोड़ा सा बढ़ाता हूँ तो आप देख सकते हैं।
ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है वीडियो की जो आवाज़ है वो भी आने लगी है। तो अभी मैं इसको म्यूट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये था दोस्तों आज का जो मेरा Bonus Trick था, ठीक है। इसमें एक और ऑप्शन आपको बता दूं, अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हो, ठीक है, डाउनलोड तो कर ही सकते हो, इसके लिए साथ साथ अगर आप टिकटॉक को आज भी यूज़ करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। बहुत ही आसान तरीका है, वो भी laptop के ज़रिए आप कर पाओगे, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, बेसिकली अपनी वीडियो को क्रिएट करके अपने laptop के अंदर रख लेना। उसके बाद दोस्तों ऐसा ही बिल्कुल, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया VPN कनेक्ट करने के बाद आपको टिकटॉक ओपन कर लेना। टिकटॉक ओपन करने के बाद अपनी प्रोफाइल में लॉगिन कर लेना। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे अपलोड वीडियो का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों, ठीक है, आपके सामने जो इंटरफेस ओपन होगा, ठीक है, अभी आपको दिखाता हूँ। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है, आपका स्पीड में थोड़ा फ़र्क रहने वाला है, ठीक है। अगर आपके पास वाईफाई लगा हुआ है तो फिर तो टेंशन की कोई बात नहीं है, अदरवाइज़ मोबाइल भी अगर आप कनेक्ट करते हैं, ठीक है, तो ऐसी जगह पे बैठ कर इसको चलाना जहाँ पे आपके नेटवर्क पूरे आते हों, ठीक है। तो यहाँ पे आप सिंपली देख सकते हो, ठीक है, आप यहाँ पे सिंपली अपनी वीडियोज़ को अपलोड कर सकते हो अपने प्रोफाइल में, ठीक है। तो आज भी आप इस पर अगर कंटिन्यू करना चाहते हो तो इस तरीके से आप कंटिन्यू वर्क कर सकते हो अपने टिकटॉक को दोबारा से। आपके पहले व्यूज़ वगैरह आते थे, ठीक है, अगर आप अभी इंस्टाग्राम के ऊपर भी वर्क कर रहे हो तो वेल एंड गुड, ठीक है। उसके साथ साथ जो मैंने अब सेकंड दो एप्लीकेशन बताई है उस पर भी वर्क करिए, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पे भी काम करना चाहते हो, आपके यहाँ पे काफ़ी फॉलोअर्स थे, ठीक है, और आज भी आपको अच्छे खासे व्यूज़ यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे और यहाँ से आप काफ़ी सारा फ़ायदा उठा सकते हो अलग अलग चीज़ों से, क्योंकि जब हमारे पास दोस्तों ऑडियंस होती ना तो हम उसको कहीं भी लेके जा सकते हैं, ठीक है, अपने हिसाब से उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। उस उस चीज़ से हमको भी काफ़ी बेनिफिट होता है, ये आप लोगों को पता ही होगा, क्योंकि अगर आपके हज़ारों में लाखों में जितने भी फॉलोवर रहे होंगे तो आपको पता होगा कि क्या क्या बेनिफिट होते हैं, ठीक है। तो बहुत ही दोस्तों सिंपल सी ट्रिक थी जो मैंने आपको बताई है। सिंपल तो चलो नहीं थी, थोड़ा तो काम करना ही पड़ेगा आपको हर चीज़ के लिए, ठीक है। तो टाइम तो देखिए दोस्तों देना ही पड़ता है, ठीक है। लेकिन इसमें एक बात तो आपको देखने को मिलेगी मेरी वीडियो में कि मैंने आपको जितना भी वर्क दिखाया है बिल्कुल जेन्युइन तरीके से दिखाया दोस्तों, कुछ भी मैंने फेक नहीं किया है और कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है दोस्तों कि आपको, ठीक है, कल को उस चीज़ को लेकर रिग्रेट रहे कि हाँ भी भाई मैंने आपकी वीडियो देख तो ली लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आया, ठीक है, या फिर आपने कोई भी फेक चीज़ बता दी है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं रहेगा दोस्तों। मेरी वीडियो में हंड्रेड परसेंट जेन्युइन क्वालिटी रहेगी, ठीक है। जो भी मैं आपको बताऊँगा तो वो मेरे लिए अगर वर्क करेगा तो मैं तभी वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। अगर मेरे लिए वो चीज़ वर्क नहीं करी तो मैं उसके ऊपर वीडियो बनाता ही नहीं हूँ, क्योंकि मुझे अपनी ऑडियंस के साथ धोखा नहीं करना है, ठीक है। सिंपल सी बात है। अगर मैं आज आपके साथ धोखा करूंगा दोस्तों तो आप कब तक मेरी वीडियोस को वॉच कर लेंगे, आज देखेंगे, कल देखेंगे, परसों को छोड़ जाएंगे। तो मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता हूँ।
जो भी वीडियोस मेरी वॉच करते हैं, ठीक है, मैं चाहता हूं कि वो मेरे साथ पर्सनली जुड़ के रहें, इमोशनली जुड़ के रहें, ताकि आने वाले टाइम के अंदर दोस्तों अगर मेरा चैनल ग्रो करता है आपकी दुआओं के साथ दोस्तों, आपके जो मैं आपके लिए करता हूँ, ठीक है, आप अगर मुझे सब्सक्राइब करते हैं, ठीक है, मेरे वीडियोस को लाइक करते हैं, वॉच करते हैं फुल वीडियो, तो उसका मैं दिल से थैंक यू करता हूँ दोस्तों आप सब लोगों को। अगर आप लोग इतना सब कुछ करते हैं ना मेरे लिए, ठीक है, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, ठीक है, और मुझे मोटिवेशन मिलती रहती है दोस्तों कि मैं आगे आगे आप लोगों के लिए ऐसा वर्क करता रहूँ, ठीक है, ऐसी ऐसी वीडियोस, अच्छी अच्छी वीडियोस जो है बना के लाता रहूँ। अगर दोस्तों आपको भी वीडियोस चाहिए, ठीक है, कोई भी अपनी ऐसी कोई ट्रिक चाहिए, कोई एप्लीकेशन का रिव्यू अगर आप चाहते हैं कि मैं अपनी चैनल के ऊपर आपके लिए करूं, ठीक है, अगर या फिर कुछ उसके अलावा कुछ भी आपको सीखना है, ठीक है, तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताया कीजिए, ताकि मुझे पता चल सके दोस्तों कि आप कौन सी वीडियोस मेरे चैनल के ऊपर देखना चाहते हैं, ठीक है, बेसिकली, ताकि उसके ऊपर मैं आगे जाके अच्छे से वर्क कर पाऊँ, उस चीज़ों में रिसर्च कर पाऊँ, ठीक है। तो क्योंकि अपने आप से खुद से अगर मैं सर्च करता हूँ तो मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल रहता है। अगर आप बताएंगे दोस्तों तो मेरे लिए हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। उसके उसके लिए दोस्तों आपको मेरे साथ जुड़ के रहना पड़ेगा, ठीक है। आई होप दोस्तों कि आपको ये वाला वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा और ये Bonus Trick कैसी रही मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। और ऐसी और भी वीडियोस अगर आप देखना चाहते हो तो मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो कर लो, मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि आपको कौन-कौन सी ऐसी वीडियोस और देखनी है, या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्टली मैसेज आप कर सकते हो, तो मैं उस टॉपिक के ऊपर भी वीडियोस लेकर आता रहूँगा। तो इस वीडियो को दोस्तों लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना, और वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लेना, ताकि कोई भी ऐसा वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसको मिस ना कर पाओ और सबसे पहले नोटिफिकेशन मेरा आप तक पहुंच पाए। दोस्तों मिलता हूं मैं आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.